तो अभी अभी इंडियन आर्मी की वेबसाइट पे एक बड़ी अपडेट आ गई है और वो अपडेट ये है, जैसा कि आप लोगों ने आज सुना था कि इंडियन आर्मी जनरल जो हैं हमारे मनोज पांडे जी, उन्होंने बोला था कि आज, कल या फिर परसों, मतलब दो दिनों के अंदर सारी डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी इंडियन आर्मी की तरफ से और इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगी। तो यहाँ पे देख सकते हो eligibility criteria for recruitment as Agniveer, ये आर्मी के लिए है। और इसको अगर मैं डाउनलोड करता हूँ इस पीडीएफ को, फिर दिखाता हूँ कि क्या है। मैंने वैसे डाउनलोड कर रखा था, फिर दिखाता हूँ। तो as you can see eligibility criteria for recruitment as Agniveer, ये आर्मी के लिए है। आपको बता देता हूँ कि ये सिर्फ आर्मी के लिए ही निकाला गया, अभी एयरफोर्स और नेवी की तरफ से कुछ भी ऐसा नोटिफिकेशन रिलीज़ नहीं किया गया। इसमें अगर आप देखोगे तो Agniveer general duty all arms, age limit आपको पता है साढ़े सत्रह साल से तेईस साल। पहले मैं यही चीज़ दिखा देता हूँ, अलग अलग है। Agniveer technical all arm all arms, Agniveer technical aviation and ammunition examiner, Agniveer clerk, store keeper technical all arms, Agniveer tradesman ये भी ऐड करा है, और Agniveer tradesman all arms eighth pass भी रखा है। ठीक है, अब अलग अलग करके बात करते हैं। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अगर आप जनरल ड्यूटी में जाना चाहते हैं तो टेंथ होना चाहिए आपका, 45% मार्क्स इन एग्रीगेट और 33% ईच सब्जेक्ट में होना ज़रूरी है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर आप अग्निवीर टेक्निकल ऑल आर्म्स के लिए करते हैं तो टेन प्लस टू आपका होना ज़रूरी है। Science with physics, chemistry, maths and English with minimum fifty percent marks in aggregate and forty percent in each subject. ये अग्निवीर टेक्निकल एविएशन के लिए भी सेम वही चीज़ रखी गई है कि टेन प्लस टू आपका इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना चाहिए आ, किसी भी एजुकेशनल बोर्ड के थ्रू, और आ, साथ में आपका N I O S and I T I course of minimum one year in required field, ये आप लोग ध्यान रखिए। अग्निवीर Clerk के लिए store keeper technical all arms, यहाँ पे आप देख सकते हो ten plus two intermediate exam pass होना ज़रूरी है। आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस कुछ भी हो, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए एग्रीगेट में, ये दिया गया, और मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए सभी सब्जेक्ट में। ऐसा नहीं है कि सिक्सटी परसेंट तो आपके पास है लेकिन किसी सब्जेक्ट में फोर्टी फाइव परसेंट है, किसी में सिक्सटी फाइव है, किसी में सेवेंटी फाइव है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सब में एटलीस्ट आपका फिफ्टी परसेंट होना ही चाहिए। ठीक है, अग्निवीर ट्रेड्समैन में अगर बात करें तो इसमें क्लास टेंथ होना ज़रूरी है आपका, सिंपल पास होना ज़रूरी है। No stipulation in aggregate percentage but should have score thirty three percent in each subject, मतलब थर्टी थ्री परसेंट तो होना ही चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। अग्निवीर ट्रेड्समैन के लिए अगर बात करें तो क्लास एट्थ सिंपल पास होना ज़रूरी है और कुछ भी ऐसा नहीं ज़रूरी है, तैंतीस परसेंट होना चाहिए सभी सब्जेक्ट सब्जेक्ट में। तो एट्थ पास के लिए भी है वैकेंसीज यहाँ पे। The upper, upper as age limit has been rela-, uh, relaxed from 21 years to 23 years as a one-time measure for the recruiting year 2022-23. 2022-2023 recruiting year के लिए ये दिया गया है वन टाइम आपको इस लिमिट में छूट, उसके बाद जो है साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच में ही रिक्रूट करेंगे ये। तो ये चीज़ थी जो इन्फॉर्मेशन अभी के लिए आ रही है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट पे, या फिर ये मैं अभी टेलीग्राम पे डाल चुका हूँ तो आप टेलीग्राम पर भी जाकर चेक कर सकते हो और ये डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हो, जो भी आपको करना है। बाकी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो आपकी इसके ऊपर राय क्या है। और फिलहाल के लिए तो इतना ही। Thank you so much everyone, जय हिंद।